फ्रेंड्स, अगर आप भी मेरी तरह फिटिंग्स ब्लाउज पाना चाहती हैं तो इस वीडियो को ज़रूर देखिए। तो फ्रेंड्स, इसका कटिंग का वीडियो मैंने अपलोड कर दिया है, तो आज मैं आप लोगों को इसका सिलाई का वीडियो बताऊंगी। तो चलिए सबसे पहले यहाँ से कौन सा पार्ट को सिलाई करना है, तो यहाँ पर देखिए जैसे कि यहाँ पर काप अटैच करने के लिए फैब्रिक और अस्तर को अलग-अलग से सिलाई करूँगी। तो जिस तरीके से यहाँ पर फैब्रिक में सिलाई किया है, अस्तर में भी ठीक इसी तरीके से सिलाई कर कर ले लूँगी। तो यहाँ से जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसको थोड़ा सा काट लगा दूँगी। तो चलिए यहाँ से ऊपर से एक सिलाई लगाऊंगी दोनों साइड की तरफ से। तो चलिए बैक पार्ट सिलाई करूँगी। बैक पार्ट की तरफ से यहाँ पर हुक होगा, तो यहाँ से देखिए कैसे इसको सिलाई करना है। चाहे तो आप इसके लिए अलग से नेक पट्टी काट कर कर यहाँ पर सिलाई कर सकती हो। मैं यहाँ पर बिना नेक पट्टी से ही सिलाई करूँगी। अस्तर और फैब्रिक को एक ही साथ में अटैच करूँगी।
दोनों साइड की तरफ से नेक को सिलाई करने के बाद यहाँ से इस तरीके से बराबर मिलाना है। तो यहाँ पर देखिए एक साइड की तरफ से थोड़ा सा सिलाई करना होगा, यहाँ से बराबर मिलाकर। तो यहाँ से देखिए इसको थोड़ा सा गुलाई में मिलाकर यहाँ से सिलाई कर लूँगी। तो चलिए यहाँ से नेक को छोटा छोटा काट लगा लूँगी। अगर इस काट को नहीं लगाने से आप नेक को फिनिशिंग अच्छा नहीं मिलेगा आपका ब्लाउज का नेक में, तो इसलिए हमें से इस काट को इस तरीके से छोटा छोटा देना है। तो यहाँ पर देखिए इतना तक ही काट करना है, जैसे कि सिलाई जितना तक है उसी के हिसाब से ही काट करना है। तो चलिए अभी यहाँ से फिनिशिंग का सिलाई दिया जाएगा। फिनिशिंग का सिलाई देखिए कौन सा साइड से देना है। फिनिशिंग का सिलाई बिल्कुल यहाँ पर देखिए, अगर आप ब्लाउज में नेक पुट्टी काट किया है तो इसके लिए यहाँ पर नेक पुट्टी का साइड की तरफ से ही फिनिशिंग का सिलाई देना है। और यहाँ पर देखिए मैंने अस्तर की साइड की तरफ से ही फिनिशिंग का सिलाई लगाऊंगी। तो चलिए इसको सीधा साइड की तरफ से पलट कर ले लूँगी। ये देखिए इस तरीके से ये बैक साइड की तरफ से नेक का शेप आया है। तो चलिए अभी यहाँ से अस्तर और फैब्रिक को एक ही साथ में पूरा अटैच कर लूँगी। तो चलिए अभी डार्ट लगाऊंगी। कटिंग करने के टाइम में जिस तरीके से डार्ट का मेजरमेंट बताया है यहाँ भी ठीक उतना इंच ही लेना है। तो यहाँ से बराबर मिलाकर देखना है। यहाँ पर डार्ट सिलाई बराबर ही किया है। तो चलिए अभी यहाँ से हुक पट्टी सिलाई करूँगी और ये देखिए इसको सीधा साइड की तरफ से सिलाई करूँगी। ये जिस साइड में हुक सिलाई करना है उसी साइड की तरफ से ही है।
तो यहाँ से देखिए इस तरीके से हुक पट्टी सिलाई किया है। तो चलिए अभी दूसरा साइड के सिलाई करूँगी। और ये देखिए जिस साइड में हुक का घर बनाना है ये उसी साइड की तरफ से है, उसी पार्ट को उल्टा साइड की तरफ से रखना है और सीधा साइड की तरफ से लाना है। दोनों साइड की तरफ से नेक पट्टी सिलाई करने के बाद इस तरीके से बराबर मिलाकर देखना है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं बिल्कुल बराबर है। तो चलिए अभी यहाँ से पैडेट अटैच करूँगी। तो यहाँ पर देखिए काप अटैच करने के लिए सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले आपका बास पॉइंट का मेजरमेंट लेना है। तो यहाँ पर देखिए कितने इंच तक बास पॉइंट मिलता है और यहाँ से बास पॉइंट मिलता है टेन इंच तक और एक्स्ट्रा हाफ इंच लिए सिलाई के साथ ऐड करने के लिए। तो यहाँ से टोटल टेन पॉइंट फाइव इंच का बास पॉइंट रखूँगी। तो चलिए पैडेट अटैच करने के लिए सबसे पहले मिडल बराबर यहाँ से इस तरीके से मिला कर लेना है। अगर आपको मिडल बराबर मिलाना नहीं आने से क्या करना है, इसको चौक से निशाना देकर रखना है। तो इस तरीके से बिल्कुल मिडल बराबर यहाँ से मिलाऊंगी।
तो चलिए यहाँ से काप को सिलाई करूँगी। तो यहाँ से देखिए तीन चुट का लगभग यहाँ पर बराबर सिलाई करूँगी।
तो चलिए फैब्रिक और अस्तर को यहाँ से इस तरीके से लेना है। फैब्रिक को मैंने यहाँ पर सीधा साइड की तरफ से पिसाया है और यहाँ से देखिए पहले पिन से पिन अप करके ले लूँगी। तो चलिए यहाँ से इस तरीके से पिन से पिन अप करने के बाद बराबर यहाँ से हाफ इंच लेकर सिलाई करूँगी। उसके बाद नेक को छोटा छोटा काट लगाऊंगी। तो इसलिए फिनिशिंग का सिलाई दूंगी अस्तर की साइड की तरफ से।
फिर चलिए सीधा साइड की तरफ से पलाट लूँगी। तो ये देखिए इस तरीके से सीधा साइड की तरफ से पलाट लेना है। तो यहाँ पर देखिए बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट को यहाँ से ज्वाइन करूँगी। यहाँ पर मैंने बैक साइड की तरफ से भी अस्तर यूज़ नहीं किया है और फ्रंट साइड की तरफ से भी यूज़ नहीं किया है। तो यहाँ से आप लोग बिल्कुल बराबर इसको सिलाई करना है। तो इसलिए अभी स्लीव सिलाई करूँगी। स्लीव को यहाँ से मिडल बराबर लेना है। मिडल बराबर लेने के बाद यहाँ से देखिए हाफ इंच लेकर सिलाई करूँगी। स्लीव का सिलाई में स्लीव का फैब्रिक को बिल्कुल भी खींचना नहीं है, इस तरीके से धीरे धीरे से सिलाई करना है। स्लीव को मैंने यहाँ पर डबल सिलाई कर कर ले लिया है। तो इसलिए अभी साइड की तरफ से यहाँ से एक सिलाई लगाऊंगी। इसके लिए देखिए मेजरमेंट लेने का ज़रूरत नहीं है, तो यहाँ से बिना मेजरमेंट से इस सिलाई को करना है। जो स्लीव का आर्म होल को जॉइन किया है तो यहाँ पर देखिए बिल्कुल बराबर रखना है और साइड से जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा इसको काट कर देना है। तो चलिए अभी दूसरा साइड के भी सेम तरीके से सिलाई लगाऊंगी। तो फिर चलिए कमर पट्टी सिलाई करूंगी। तो इस तरीके से पट्टी को थोड़ा आगे की तरफ हाफ इंच तक ज़्यादा रखकर सिलाई करूंगी। सिलाई देखिए इसमें हाफ इंच लेना है क्योंकि हमें काटने के टाइम में कमर के साइड की तरफ से एक्स्ट्रा फैब्रिक हाफ इंच तक ही लेकर काट किया है। तो चलिए अभी यहाँ से फिनिशिंग का सिलाई दूंगी कमर पट्टी के साइड की तरफ से। उसके बाद उल्टा साइड की तरफ से इसको फोल्डिंग कर कर सिलाई कर लूँगी। चाहे तो आप इस सिलाई को हाथ से भी तुरपाई कर सकती हो। अगर हाथ से तुरपाई करना है तो इस सिलाई को कच्चा सिलाई लगा लीजिए। मैं यहाँ पर मशीन का सिलाई ही रखूँगी। तो इसलिए अब इस ब्लाउज का फिटिंग स्नैप ले लूँगी। तो कटिंग का टाइम है मैंने बताया है इस ब्लाउज कितना साइज़ का है। अगर आप लोग कटिंग का वीडियो नहीं देखा होगा तो प्लीज़ कटिंग का वीडियो देख लीजिए।
तो यहाँ पर देखिए फिटिंग्स कर कर ले लिया है। तो चलिए अभी मैंने इस तरीके से डोरी सिलाई किया है और इसको देखिए सुई धागा से इसको सीधा साइड की तरफ से लाना है। तो यहाँ पर डोरी तैयार है। तो चलिए फ्लावर बनाऊंगी। यहाँ पर फैब्रिक का फ्लावर ही होगा। इसको मैंने तीसरा कर कर यहाँ पर टू फोल्डिंग कर कर सिलाई कर लिया है। देखिए तो इसको देखिए दूसरा साइड की तरफ से भी इस तरीके से लेना है। तो इस तरीके से सिलाई करने के बाद इसको सीधा साइड की तरफ से लाना है और दोनों फ्लावर को इस तरीके से बराबर आकर यहाँ से गुलाई में काट कर लूँगी। तो चलिए अभी फैब्रिक में अटैच करूँगी। जहाँ से ब्लाउज का शोल्डर जॉइन किया है वहाँ से थ्री इंच तक डाउन करूँगी। इस तरीके से बराबर दोनों साइड की तरफ से मिलाऊंगी। चाहो तो इस दूरी को ब्लाउज का नेक सिलाई करने के टाइम में उस टाइम में भी सिलाई कर सकती हो। तो यहाँ से ब्लाउज का नेक सिलाई करूँगी। इस तरीके से देखिए नेक पट्टी यूज़ नहीं करने से इस तरीके से सीधा साइड की तरफ से ही मिलाकर सिलाई करना होता है। तो चलिए अभी हुक सिलाई कर लूँगी। टोटल मैं यहाँ पर चार हुक लगाऊंगी और हुक को देखिए बिल्कुल मिडल बराबर रखना है। तो यहाँ पर ब्लाउज का सिलाई पूरा पूरी कंप्लीट है और ये देखिए इस तरीके से इस ब्लाउज का फिटिंग्स आया है। फिटिंग्स बहुत परफेक्ट आया है। तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।